हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में बहुत ही आला बेहतरीन सा कॉम्बो बनाने की रेसिपी, जिसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जिसमें मैं बनाऊँगी Dhaniye Ka Paratha और बहुत ही टेस्टी सी आलू और पनीर की सब्ज़ी है। तो एक बार ज़रूर बनाएँ। चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे डेढ़ कप गेहूँ का आटा लिया हुआ है फ्रेंड्स। इसमें मैं one teaspoon chilli flakes add कर रही हूँ। हाफ टी स्पून मैं इसमें अजवाइन ऐड करूँगी, जिसको क्रश कर कर डाल रही हूँ, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो एक बार ज़रूर डालिएगा। साथ ही मैं इसमें कसूरी मेथी भी डाल रही हूँ, जो कि मैंने वन टीस्पून डाली है। हस्ब ज़रूरत टेस्ट के अकॉर्डिंग तकरीबन एक छोटे चम्मच नमक डालना है हमें। साथ ही भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर आधे छोटे चम्मच हमें डालना होगा। और अब इसमें हमें डालना है घी या ऑयल। तो मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून ऑयल डाली है और डालकर इसको अच्छे से मिला दे रही हूँ। ये जो पराठा है ना फ्रेंड्स, इस सब्ज़ी के साथ में बहुत अच्छा लगता है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ये नॉर्मल पराठा नहीं है। तो जब ये मिल गई है सारी चीज़ें, तो इसमें मैं दो मुट्ठी हरा धनिया डाल रही हूँ, क्योंकि ये धनिए वाला पराठा है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे दो मुट्ठी भरकर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालिएगा। हरे धनिया को अच्छे से वॉश कर कर उसकी डंठल और साथ साथ में पत्तियाँ काट कर डाल दीजिएगा। इसको अच्छे से मिला लीजिए, जो भी मॉइस्चर होगा वो बांध लेगा। और अब इसमें थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालना है हमें, बिल्कुल नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी डालिए और इसको अच्छे से गूँथ लीजिए। बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगेगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालिएगा। तकरीबन एक चौथाई का पानी लग जाता है। और अब देखें यहाँ पे मैंने थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालकर इसको गूँथ लिया है। बिल्कुल नरम मुलायम सा डो तैयार हो चुका है। अगर ज़रूरत लगे तो थो, थोड़ा पानी का छींटा लगा सकते हैं। और ये देखें बिल्कुल इकट्ठा होकर बन रहा है ये, तो इसको पंच लगाकर इकट्ठा कर लीजिए। और अब इसे हमें ढककर साइड पे रखना है। उससे पहले इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा दीजिएगा। अब इसको साइड पे रख दीजिए। नेक्स्ट स्टेप में हमें लेनी है कढ़ाई, जिसमें हमें तकरीबन चार बड़े चम्मच तेल डालना है। और इस तेल में हमें दो प्याज मीडियम साइज़ की स्लाइसेस में कट कर कर फ्राई कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, प्याज बिल्कुल क्रिस्पी फ्राई हो गई है, गोल्डन सा कलर आ गया है। तो अब मैं इसको निकाल कर प्लेट में फैलाकर साइड पे रख दे रही हूँ। जब प्याज फ्राई हो गई है तो इसी तेल में जो बचा हुआ ऑयल था, इसमें मैंने चार पांच आलू लिया है, जिसको मैंने डाइसेस में कट किया था। तो छोटे छोटे डाइसेस में काटा है मैंने आलूओं को, और आलू को मैं तकरीबन पाँच से सात मिनट तक फ्राई कर ले रही हूँ। इससे क्या होगा, आलू थोड़े से हाफ डन हो जाकर टेंडर हो जाएंगे और बहुत अच्छे क्रिस्पी फ्राई हो जाएंगे। और जैसे ही ऑयल में ये आलू फ्राई होता है तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है और सब्ज़ी बहुत ही मज़े की बनती है। तो ये देखिए आलू हमारे क्रिस्पी फ्राई हो गए हैं, एक अच्छी सी पतली सी लेयर बन गई है इसके ऊपर। तो अब इसी तेल में हमें क्या करना है, पनीर लेना है, जो कि मैंने ढाई सौ ग्राम लिया हुआ है और इसको मैंने डाइसेस में काटा है, जैसे मैंने आलू काटा है। और अब पनीर को भी मैं इसमें फ्राई कर लेती हूँ। तो यहाँ पे पनीर को बिल्कुल सुनहरा गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है फ्रेंड्स। तो ये देखिए पनीर भी हमारे अच्छे से फ्राई हो गए। तो अब इसको भी मैं निकाल लेती हूँ।
तो बिल्कुल सॉफ्ट मुलायम से स्पॉन्जी पनीर की सब्ज़ी बना रही हूँ मैं, जो कि आलू के साथ में बहुत ही मज़े का लगता है। अभी नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है कि हमारी फ्राई की हुई प्याज लेनी है ग्राइंडर जार में, उसमें दो तीन पीस हरी मिर्चें डालनी है और उसको क्रश कर लेना है और पेस्ट बना लेना है कौर सा। इधर हमें एक मसाला पेस्ट तैयार करना है, जिसके लिए हल्दी पाउडर हाफ़ टी स्पून लिया मैंने, एक टेबल स्पून देगी मिर्च पाउडर लिया मैंने, एक टेबल स्पून नमक और एक टेबल स्पून धनिया पाउडर डाला है मैंने। ये मसालों का पेस्ट बना रही हूँ मैं, जो कि मैं ग्रेवी में यूज़ करूँगी। इसी के साथ इसमें तीन बड़े चम्मच दही और दो से तीन बड़े चम्मच हमें तेल डालना है। ये वही तेल है जिसमें मैंने आलू और पनीर अभी फ्राई किया, साथ साथ प्याज फ्राई किया था। तो ये मसाले के पेस्ट में हमें थोड़ा सा डालना है और डालकर इसको अच्छे से मिला देना है। ये देखें पेस्ट रेडी हो गया है मसालों का। अभी हमें वापस से वही कढ़ाई लेनी है जिसमें हमने फ्राई किया था और उसमें हमें एक टेबलस्पून लहसुन डालनी है। तो लहसुन को मैंने हल्का सा कूच कर डाला है। साथ ही मैं दो लाल सूखी हुई मिर्च और एक टीस्पून साबुत ज़ीरा ऐड कर रही हूँ। और अब ये जब तड़क गए हैं, हल्का सा फ्राई हो गया है तो इसमें ये जो हमारा तैयार किया हुआ पेस्ट था ना, ये डाल देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, मसालों में मैंने आपको तेल डालना बताया था, उसकी वजह से कलर मसालों का बहुत अच्छा आता है। अगर आप इसी मसाले में ऊपर से पाउडर मसाले डालते और ये पेस्ट डाला मैंने, उसमें बहुत फ़र्क आ जाता है, मसालों का कलर बहुत अच्छा आता है। तो आप इस तरह से मसालों का पेस्ट बनाकर डालिएगा एक बार, सब्ज़ी आपकी बहुत अच्छी बनेगी। थोड़ा सा भी पानी भी मैंने डाला है और डालकर इसको अच्छे से मिला दिया जिससे मसाले जले नहीं, और अब मैं इसको अच्छे से भून लेती हूँ। इसी दरमियान में मैंने जो तली हुई प्याज और हरी मिर्च का क्रश किया हुआ पेस्ट तैयार किया था ना, वो भी यहाँ पे डाल देना है। तो ये मैंने तकरीबन दो से तीन बड़े चम्मच जो बना था वो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा कर कर डाला है दो बार में, और अब मैं इसको अच्छे से भून ले रही हूँ। ये जो तली हुई प्याज का क्रश किया हुआ पेस्ट डाला है ना, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा ग्रेवी का और बहुत ही सौंधी टेस्टी सी सब्ज़ी बनेगी। इसी दरमियान मैं इसमें एक टमाटर कद्दूकश कर कर डाल रही हूँ और डालकर अब इसको लिड लगाकर मैं पाँच से सात मिनट तक इस मसाले को कुक कर लूँगी। ये देखिए मसाला बिल्कुल अच्छे से दानेदार सा हो गया है और बहुत अच्छा भुन गया है। कलर बता रहा है कि मसाला बहुत अच्छा है, प्लस खुशबू बहुत अच्छी सी आ रही है। तो अभी हमें क्या करना है, इस पॉइंट पे हमें इसको और एक बार अच्छे से भूनने के बाद में इसमें कसूरी मेथी थोड़ा सा डालना है। तो एक चम्मच मैंने कसूरी मेथी के पत्ते डाले हैं क्रश कर कर और अब इसको मैं दोबारा अच्छे से मिला ले रही हूँ। इसकी वजह से खुशबू बहुत प्यारी सी आती है और ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। तो मसाला हमारा बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। अब यहाँ पे जो हमने आलू और पनीर फ्राई किए थे ना, तो जो हमने आलू लिया है उसको हमें थोड़ा क्रश कर लेना है, जिसकी वजह से ग्रेवी बहुत अच्छी गाढ़ी हो जाती है और सारे भुने हुए मसाले में आलू और पनीर फ्राई किए हुए डाल देने हैं। अभी हमें इसको दो से तीन मिनट तक बिल्कुल अच्छे से चला लेना है, जिससे ये बहुत अच्छे से मसालों के साथ में मिल जाएगा और फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाएगा। तो अभी हमें इसमें जब ये भुन गया है तो थोड़ा सा हरा धनिया भी डालना है और साथ ही गरम मसाले का पाउडर डालना है, जो कि मेरा होममेड है। अब यहाँ पे मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स, तो मैं इसमें गुनगुना सा पानी ऐड करूँगी, जिससे ग्रेवी बहुत अच्छी लगेगी और सब्ज़ी बहुत मज़े की बनेगी। तो अब इसको चला दीजिए, अच्छे से मिलाकर मिक्स कर दीजिए।
जितनी आपको गाढ़ी या पतली ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से पानी इसमें ऐड कीजिएगा। मैंने थोड़ा सा पानी और डाला है तो ऑल टुगेदर मैंने दो से ढाई कप डाला है और डालकर इसको अच्छे से मिला दे रही हूँ। अभी हमें इसको लिड लगाना है और आठ से दस मिनट तक इसे हमें मीडियम फ्लेम पे कुक कर लेना है, जिससे बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सी सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। तो एक बार ये धनिए के पराठे के साथ में ना आलू पनीर की सब्ज़ी बनाकर देखिएगा, आप एक रोटी के बजाय चार रोटी खा लेंगे। तो बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी हमारी रेडी है, इसको मैं निकाल कर साइड पे कर लेती हूँ और अब आती हूँ डो की तरफ, जो कि बहुत अच्छा रेस्ट हो रहा था। तो अभी हमें इसको पंच लगाकर गूँथ लेना है और ये देखें बहुत नरम मुलायम सा डो हमारा तैयार हो गया है। तो अब हमें लेना है थोड़ा सा सूखा फ्लावर, तो आप गेहूं का आटा वापस ले लीजिए सूखा सा, और अभी हमें इसको लोइयाँ बना लेनी है। तो ना ज़्यादा बड़ी ना ज़्यादा छोटी हमें लोइयाँ बनानी है। तो एक लार्ज लेमन साइज़ का पोर्शन लेकर इसको हथेली पे गोल घुमाकर अच्छे से हमें रोल कर लेना है। और अभी एक फ्लैट सरफेस पे बोर्ड पे हमें लेना है फिर से लोई को, जो सूखा फ्लावर में लिया है, और अब बेलन से बेल कर बड़ा कर लेना है, बड़ी सी चपाती बना लेनी है। और इस चपाती के ऊपर हमें घी या ऑयल लगाना है एक चम्मच, और अब इसको हमें स्क्वायर फोल्ड कर देना है, जिसकी वजह से बहुत अच्छा ये पराठा बनेगा। तो अभी मैं आपको स्क्वायर पराठा बनाना बता रही हूँ फ्रेंड्स। तो इस तरह से आपको स्क्वायर बॉक्स शेप जैसा इसको फोल्ड करना होगा। ये देखिए ये फोल्ड हो चुका है। तो अभी हमें दोबारा खुश्की लेकर इसको बड़ा कर लेना है। तो अब हमें इसको फाइनली स्क्वायर बेलना है। तो जिस शेप का है ये उसी में इसको बढ़ाते जाइए और अच्छे से स्क्वायर शेप का बेल लीजिए। तो ये देखिए हमारा स्क्वायर पराठा रेडी हो गया है। बहुत ही प्यारा सा बिला है और इस तरह से आप भी बनाकर रख लीजिएगा। और अब इधर तवा गरम कर लीजिए और गर्मा गर्म तवे पे ये पराठा डालिए और इसको सेक लीजिए तीस चालीस सेकंड के बाद में इसकी साइड चेंज कीजिए। और अब हमें इस साइड पे थोड़ा सा ऑयल या घी लगाना है और इसको बहुत अच्छे से सेक लेना है। ये बहुत अच्छे से बिलता है, जिसकी वजह से ये पराठा बिल्कुल फुला फुला सा बनता है, ये देखें, और बहुत ही मज़े का भी लगता है। तो धनिए का पराठा ना फ्रेंड्स एक बार आप बनाकर देखिएगा। आपने प्लेन पराठा खाया होगा, लेकिन सब्ज़ी के साथ में ये फ्लेवर वाला पराठा एक बार बनाकर देखें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो आप चाहे तो नाश्ते में, लंच में या डिनर में इसको बना सकते हैं। जब जी चाहे तब आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत ही उम्दा लाजवाब बनती है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म धनिए का पराठा और साथ ही आलू पनीर की बहुत ही मज़ेदार सी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो एक बार आप इस कॉम्बिनेशन को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी ये उम्मीद है बहुत पसंद आएगा। तो अब मैं आपको इसको तोड़कर रिज़ल्ट दिखा रही हूँ कि ये फुला फुला सा पराठा और साथ में ये मज़ेदार सी सब्ज़ी कितनी अच्छी लगती है। तो एक बार मेरे कहने पे आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.